तो चलिए दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हो, हम लोग ने DPSP और फंडामेंटल ड्यूटीज़ को अपने शॉर्ट नोट्स और mind MAPS के थ्रू कंप्लीट कर लिया है। तो अब हम उसके MCQs को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। DPSP और फंडामेंटल ड्यूटीज़ से related civil services examination, CAPF, CDS और एनडीए में जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं हम उन सबको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम सीएससी के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। I hope so कि आप लोगों ने DPSP और फंडामेंटल ड्यूटीज़ को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया होगा। अगर नहीं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले आप इसको जाके पढ़ना, ठीक है, उसके बाद जाके आप इस क्वेश्चन को करोगे तो आपको और भी बहुत सारी चीज़ें ज़्यादा सीखने को मिलेंगी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन से 2020 में पूछा है, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है। पूछा है which part of the constitution of India declares the ideal of welfare state. Welfare state कहाँ पे बताया गया है? स्टेट को डायरेक्टिव डायरेक्टिव्स दिए गए है ना वेलफेयर करने के लिए, बस। तो DPSP जो है उसमें कॉम्प्रिहेंसिव सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल प्रोग्राम फॉर मॉडर्न और वेलफेयर स्टेट बनाने के लिए सरकार को ऑब्लिगेशन दिया गया है, ठीक है। और ये डायरेक्टिव देने का काम करते हैं, जैसे फूड क्लॉथिंग प्रोवाइड करो, बेसिक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करो, है ना। और वेलफेयर स्टेट का भी कॉन्सेप्ट जो है वो हमें DPSP में देखने को मिलता है। अच्छा ये होगा कि आप बार बार जो ये DPSP है इस पे आओ, इस पे रुको, जो भी चीज़ आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है देखने की कोशिश करो कि कौन से आर्टिकल में वो शब्द पकड़ में आ रहा है। जैसे आर्टिकल 38 पढ़ोगे तो यहाँ पे वेलफेयर शब्द आपको अपने आप ही दिख जाएगा, दिख गया है वेलफेयर शब्द, ठीक है। तो इस तरीके से करो, बार बार चीज़ों को रिपीट करो, आपको चीज़ों को याद करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ किस चीज़ को वायलेट करता है, है ना। हमको कुछ करना ही नहीं है, हमने जो पढ़ा है बार बार हमें अपने शॉर्ट नोट्स को रेफर करना है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा उसने, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ को नहीं होने देना है। ये देखो यहाँ लिखा हुआ है क्या, ये जो DPSP है मैंने आप लोगों के लिए इतना कंसाइज कर दिया है, आपको किताब पढ़ने की अब बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, है ना। गांधीयन, लिबरल इंटेलेक्चुअल, सोशलिस्ट, एक ही आर्टिकल में दो दो DPSP, मतलब कि एक सोशलिस्ट और एक गांधीयन कैसे हैं, वो सब मार्क आउट कर दिया है। अब आपको सिर्फ पढ़ना है। तो concentration of wealth prevent DPSP में बोला गया है, ठीक है। क्वेश्चन क्या था एक बार वापस देखो कि concentration of violate wealth violate करता है किस चीज़ को, DPSP को, बस, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये देख लेते हैं, थोड़ा बड़ा लग रहा है। 2020 का क्वेश्चन है। With reference to the provisions contained in part 4 of the constitution of India, which of the following statement is or are correct. पहला, they shall be enforceable by court, मतलब DPSP कोर्ट से एनफोर्सेबल होते हैं। याद करो हमने पढ़ा था क्या कि एनफोर्सेबल नहीं होते हैं।
Second, they shall not be enforceable by any court. अब देखो मज़े की बात, या तो फर्स्ट सही है या सेकंड सही है, दोनों साथ में सही नहीं हो सकते, ठीक है। Third, the principles laid down in this part are to influence the making of laws by the state. बनी सी बात है। पार्ट फोर डायरेक्टिव देता है स्टेट को, तो इसके जो प्रिंसिपल हैं वो स्टेट को इन्फ्लुएंस करेंगे कुछ काम को करने के लिए, राइट। तो वापस आते हैं हमारे फंडामेंटल राइट और DPSP के कंपैरिजन में। हमने DPSP में क्या पढ़ा था, ये नॉन जस्टिशिएबल होते हैं। फंडामेंटल राइट क्या होते हैं, ये जस्टिशिएबल होते हैं। तो अगर इस बिहाफ में मैं क्वेश्चन को देखूंगा तो क्या आंसर निकल के आ रहा है कि फर्स्ट गलत है, टू और थ्री सही है, है ना। अगला क्वेश्चन, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 2017 में पूछा गया है, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हमारे संविधान में हुआ उससे किस DPSP को हमने जोड़ा। यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, है ना। तो अगर हमने हमारे शॉर्ट नोट्स को ढंग से पढ़ा है तो आइए देखते हैं उससे बनता क्या क्वेश्चन। हाँ, न्यूली एडेड DPSP के बारे में हमने पढ़ा था। हमने देखा था फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से कौन-कौन से आर्टिकल ऐड ऑन हुए। इसमें हमने पढ़ा था एक फोर्टी थ्री ए, और फोर्टी थ्री ए बोलता है participation of worker in management. हमने एक पढ़ा था फोर्टी एट है जो एनवायरनमेंट और वाइल्ड फायर की बात करता है। हमने एक पढ़ा था थर्टी नाइन ए जो फ्री लीगल एड की बात करता है, राइट। तो इन्हीं में से आंसर होगा। जवाब क्या है, participation of worker in management, जो आपको ऑप्शन में दिया हुआ है, है ना। तो participation of worker in the management of industry, this will be the answer. Her cheese short note से निकलेगी, बस अब आपका दायित्व है कि आप उसको बिल्कुल ढंग से पढ़ो, रटो, समझो, जो करना है करो। 2015 का क्वेश्चन DPSP पे। पहला, इस DPSP में जो प्रिंसिपल दिए हुए हैं वो क्या सोशो इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करते हैं देश में? बट ऑब्वियसली हाँ, है ना। खैर अभी हम फिर से देखेंगे अपने MIND MAPS में। सेकंड ऑप्शन बोलता है प्रोविजन जो है इस प्रिंसिपल्स में they are not enforceable by court. But obviously बात है, बार बार हम इसी चीज़ को देख रहे हैं। याद करो जब हम DPSP को पढ़ रहे थे हमने क्या पढ़ा था, वेलफेयर स्टेट बनाएगा, एनफोर्सेबल होता है क्या कोर्ट से? जवाब है नहीं, इसीलिए तो यूसीसी एनफोर्सेबल नहीं है। और क्या पढ़ा था, सोशो इकोनॉमिक डेमोक्रेसी लेके आता है। मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था पॉलिटिकल डेमोक्रेसी भी लेके आता है क्या? जवाब है नहीं, ये फंडामेंटल राइट लाता है, है ना, ये हमने फंडामेंटल राइट में पढ़ा हुआ है। तो बस इस तरीके से आपको अगर चीज़ें याद है तो आपसे क्वेश्चन बन गया। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 2017 में पूछा है, consider following statement, directive principle state policy जो है ये किस पे लिमिटेशन लगाता है? जवाब है ये किसी पे भी लिमिटेशन नहीं लगाता है, क्योंकि किसी काम को करने के लिए बोलता है स्टेट को, ये लिमिटेशन नहीं लगाता है, वो फंडामेंटल राइट लगाता है। ठीक है, तो ना ये सही है ना ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन 2008 का, DPSP में कौन सी चीज़ है? पहला, prohibition of traffic in human beings and forced labour. याद करो, ये तो फंडामेंटल राइट जैसा लग रहा है। दूसरा, prohibition of consumption except for medicinal purposes of intoxicating drink and of other drug which are injurious to health. देखने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे कोई ऐसी पदार्थ का सेवन मना किया है क्या हमारे DPSP ने। तो देखो आर्टिकल 47 DPSP का जब पढ़ोगे तो यहाँ पे इंटॉक्सिकेंट शब्द लिखा हुआ है, है ना, और ये कौन सा प्रिंसिपल है? गांधीयन प्रिंसिपल। इसी 47 आर्टिकल का पहला पार्ट जो है health, nutrition, standard of living, ये किसका DPSP है? सोशलिस्ट। ठीक है, तो एक ही आर्टिकल में दो DPSP हैं। खैर इतना टफ क्वेश्चन नहीं पूछा था हमसे, तो आसान सा क्वेश्चन पूछा है, तो अपना आंसर लगा के टू ओनली हम आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन 2014 का, इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी किस में है, किस में दी गई है? फंडामेंटल राइट में दी गई है, फंडामेंटल ड्यूटी में दी गई है? ये बात तो हम सब जानते हैं कि आर्टिकल 51 बात करता है इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी की। आर्टिकल 51 किस में आता है? DPSP में, क्योंकि फंडामेंटल ड्यूटी तो 51 ए में आता है, राइट। तो कहने का ये मतलब है, अभी तक इतनी बात हम समझ गए कि अगर DPSP हमें रटे हुए हैं तो प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन हमसे लगातार बन रहे हैं। ठीक है, चलो 2012 का क्वेश्चन देखते हैं। Consider the following provisions under the DPSP जो कि उसमें एनश्राइंड है। पहला, सिटीजन के लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना, securing for citizens of India uniform civil code. दूसरा, ऑर्गेनाइजिंग विलेज पंचायत। तीसरा, कॉटेज इंडस्ट्री रूरल एरिया में प्रमोट करना। और चौथा, जितने भी वर्कर्स हैं उनके लिए सिक्योर करना रीजनेबल लीजर, आराम और कल्चरल अपॉर्चुनिटीज़। मगर यहाँ पे एक और कीवर्ड है, आपने देखा ही नहीं होगा, ये गांधीयन प्रिंसिपल के बारे में भी पूछ रहा है। तो कौन से DPSP में आते हैं अगर कोई ये पूछे तो जवाब है सब आते हैं, राइट। हालांकि 4 वाला उसमें भी नहीं आता है। मगर अगर मैं बोलूँ 1 2 3 क्या DPSP में आते हैं, जवाब है हाँ। मगर क्या ये 1 2 3 तीनों गांधीयन प्रिंसिपल हैं क्या? आइए चलिए देखते हैं एक एक करके। देखो सबसे पहले वो क्या बोलता है, uniform civil code. Uniform civil code, इसकी बात कहाँ पे बोली गई है देख के बताओ। इसकी बात बोली गई है आर्टिकल 44 में। आर्टिकल 44 कौन से कलर का है? ब्लू। ब्लू कलर क्या शोकेस कर रहा है? लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल है ये, मतलब ये गांधीयन प्रिंसिपल नहीं है। वापस से आओ क्वेश्चन पे, क्वेश्चन में इसने गलत दिया था क्या? जवाब है हाँ, ये तो गांधीयन प्रिंसिपल बोल रहा है, ये तो लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल है, तो 1 भी गलत हो जाएगा। तो 1 गया, 4 गया या 1 भी गया तो आप अपने आंसर पे पहुंच गए। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 2006 में पूछा है।
भारत में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है संविधान में जो equal pay for equal work for both and man and women बात करता हो। अरे ये तो गलत है। कैसे गलत है? क्योंकि हमने DPSP पढ़ा है अच्छे से। DPSP में क्या हमने मैन वुमेन के बारे में इक्वल पैसा मिले ऐसी बात की थी क्या? देखो यहाँ पे जरा, तो हमने देखा था आर्टिकल 39 में जो इक्वलिटी के टेनेंट पे बनाया गया है equal pay for man and women, मैंने आपको बताया था। और ये कौन सा प्रिंसिपल है? Socialist principle. तो DPSP में इसका मतलब ये चीज़ तो दी हुई है, और अगर दी है तो ये चीज़ यहाँ पे गलत हो गई है ना, कि प्रोविजन दिया है हमारे संविधान में for equal pay for both man and women, तो ये गलत हो गया है ना, क्योंकि यहाँ पे नो लिखा हुआ है, है ना, नो लिखा हुआ है, नो नहीं होता तो ऐसा ही हो जाता। Second, the constitution of India does not define backward classes. हमारा संविधान जो है वो बैकवर्ड क्लासेस को डिफाइन नहीं करता। तो ये जवाब बिल्कुल सही है कि हमारा संविधान बैकवर्ड क्लासेस को डिफाइन नहीं करता है। ये हमने कहाँ पे पढ़ा है? ये हमने पढ़ा है जब हम बैकवर्ड क्लासेस को पढ़ रहे थे, है ना। इसको भी हम फ्यूचर में वापस लेके आएंगे जब हम बैकवर्ड क्लास के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। वैसे फॉर अ टाइम बीइंग मैं आपको बता दूं कि अगर आप जाके देखोगे बैकवर्ड क्लास का टॉपिक तो वहाँ पे हमने इस चीज़ को पढ़ा है। खैर अगला क्वेश्चन देखो वापस से वही है कि DPSP या जो DPSP का पर्पज़ है वो क्या करना है। देखो यहाँ पॉलिटिकल डेमोक्रेसी भी दिया है, आंसर ये नहीं है। आंसर क्या है? सोशो इकोनॉमिक डेमोक्रेसी। तो बस, तो इस तरीके से DPSP के हमारे सारे ही क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। From the next lecture we will talk about the MCQs of fundamental duty. उम्मीद करूंगा DPSP के जितने भी क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए आपको ये समझ में आया होगा कि कितना ईजी आपके लिए हो जाएगा अगर आप इन शॉर्ट नोट्स को अच्छे से याद कर लोगे तो। तो अब ये आपका दायित्व है कि आप इनको पढ़ो, इनको समझो और इन शॉर्ट नोट की बार बार प्रैक्टिस करते रहो, इनकी पीडीएफ को डाउनलोड करके। That's it from my side for this particular topic. In then keep shining, have a good day.